आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam की परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आप लोग जो है वीडियो को आखिर तक देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, बारसूर के मंदिर एवं मूर्तियां किन शासकों द्वारा निर्मित है? तो बारसूर जो कि दंतेवाड़ा जिले के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पर भाई नागवंश के शासकों के द्वारा बहुत सारे मंदिर और मूर्तियां स्थापित की गई है नागवंशीय शासकों के द्वारा, जैसे कि चंद्रादित्येश्वर मंदिर, मामा भांजा मंदिर, उसके बाद एक गणेश जी की प्रतिमा भी यहाँ पर स्थापित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ की कौन सी लोक गाथा में सीता माता और लक्ष्मण जी का वर्णन है? आप लोग जो है ना साथ साथ में आंसर देने की कोशिश करिएगा, कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना आंसर बता सकते हैं। तो छत्तीसगढ़ की कौन सी लोक गाथा में सीता माता और लक्ष्मण जी का वर्णन मिलता है? माता सीता जो कि राम जी की पत्नी थी, तो किस गाथा में इनका वर्णन है? तो फूलवासन की गाथा। इसमें जो माता सीता है वो एक सुंदर पुष्प जो कि सरोवर में खिला हुआ होता है, लक्ष्मण जी से आग्रह करती हैं कि आप वो पुष्प मेरे लिए ला दीजिए। तो जो लक्ष्मण है वो अपनी आ, सीता माता के लिए, उनके लिए जो है वो फूल बड़ी कठिनाइयों से लेकर के आते हैं। तो ये जो है फूलवासन की गाथा में देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, बारात के स्वागत के समय गाया जाने वाला गीत कौन सा है? बारात जब आता है ना तो उसके स्वागत में कौन सा गीत गाया जाता है? परघैनी गीत। कौन सा गीत? परघैनी गीत। अगला क्वेश्चन है, निम्न मंदिरों के निर्माण का सही कालक्रम का चयन कीजिए। आप लोग भी जो है साथ में आंसर दीजिएगा। तो इन तीनों मंदिरों में से देवरानी जेठानी मंदिर, राजीव लोचन मंदिर, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। तो देवरानी जेठानी मंदिर सबसे पुराना मंदिर है, तो ये सबसे पहले आ जाएगा एक। उसके बाद जो है दूसरे नंबर में बना आ, आ, ये आ, हाँ, हम्म, दूसरे नंबर में बना सिरपुर, सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। उसके बाद बना आखिर में राजीव लोचन मंदिर। तो एक तीन दो, एक तीन दो आपका आंसर होगा, एक तीन दो। सबसे पहले कौन बना? देवरानी जेठानी मंदिर, उसके बाद सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर। आ, ये लगभग किसके समय में बना था? पांडुवंश के शासकों के समय। उसके बाद राजीव लोचन मंदिर बना था, जो कि किसने बनवाया था? विलासतुंग, नल वंश के शासक विलासतुंग ने बनवाया था राजिम में। तो एक तीन दो, सबसे पहले देवरानी जेठानी मंदिर, फिर सिरपुर, फिर राजिम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सरस्वती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होता था? तो सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन ना ये होता था खैरागढ़ से, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी इससे जुड़े हुए थे। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर मगरमच्छ संरक्षण का कार्य संचालित नहीं है? तो हमारे छत्तीसगढ़ का तीन स्थल मगरमच्छ संरक्षण के लिए जाना जाता है। एक तो जाटलूर नदी जो कि नारायणपुर जिले के अंतर्गत आता है, कोटनी सुनार ये जांजगीर चांपा में है, उसके बाद भैंसा दरहा जो कि बस्तर जिले के कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में है। तो ये तीन स्थल जो है मगरमच्छ संरक्षण के लिए जाना जाता है। बाकी जो भैंसा झार ये नहीं है। अगला क्वेश्चन है, तेलिन घाटी का मंदिर कहाँ स्थित है? तेलिन घाटी का मंदिर ना केशकाल घाटी में स्थित है, केशकाल घाटी में है तेलिन घाटी का मंदिर। अगला क्वेश्चन है, लाल पीली मिट्टी और काली मिट्टी के संयुक्त रूप को छत्तीसगढ़ में किस नाम से जाना जाता है? काली, लाल पीली मिट्टी और काली मिट्टी, इन दोनों के संयुक्त रूप को किस नाम से जाना जाता है? अ, जो क्या बोला जाता है, जो कछार है ना, ये नदी तट के मिट्टी को बोला जाता है ना कछार। कन्हार काली मिट्टी को बोला जाता है, मटासी बोला जाता है लाल पीली मिट्टी को, डोरसा बोला जाएगा लाल पीली और काली मिट्टी के संयुक्त रूप को डोरसा। क्या बोलेंगे? डोरसा। तो आपका आंसर होगा स। अगला क्वेश्चन है, बस्तर अंचल में हास परिहास में गाया जाने वाला गीत कौन सा है? तो देखिएगा जो ददरिया है ये तो पूरे छत्तीसगढ़ में गाया जाता है, हास परिहास से संबंधित है ना, प्रणय गीत है। बस्तर में गाया जाता है चैत परब, हास परिहास का गीत। तारा गीत जो है ये छेरछेरा पर्व के समय गाया जाता है बालिकाओं के द्वारा। अगला क्वेश्चन है जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, चर्चा और चिरमिरी कोयला उत्खनन क्षेत्र किस जिले में है? तो चर्चा चिरमिरी जो कि कोयला उत्खनन क्षेत्र है कहाँ पर है भाई? ये कोरिया जिले में स्थित है, चर्चा और चिरमिरी। इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो जरूर बताइएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।